आज मैं आपके लिए लेके आई हूँ गुजरात की बहुत ही फेमस भरवा हरी मिर्च की रेसिपी। इसमें एक मसाला बनाने का तरीका होता है जो बहुत ही यूनिक और बहुत ही अमेजिंग होता है। तो आप एक बार इस हरी मिर्च की रेसिपी को ज़रूर ट्राई करें, ये हरी मिर्च आपको बहुत पसंद आने वाला है।
तो चलिए आज की बहुत ही टेस्टी रेसिपी शुरू करते हैं।
भरवा हरी मिर्च या Stuffed green chilli बनाने के लिए एक पैन में हम 1 cup Besan डाल देंगे। Besan को धीमी आंच पे 2 से 3 मिनट के लिए भून लें, मतलब तेल वगैरह नहीं डालना है, बस आप इसे सूखा तब तक भुनें जब तक कि Besan से अच्छी खुशबू नहीं आने लगे। तो यहाँ पे Besan का जो कच्चापन है वो हमने निकाल लिया है। अब हम क्या करेंगे, हरी मिर्ची ले लेंगे। तो यहाँ पे ये मोटी वाली हरी मिर्च होती है ना, जिसे भावनगरी हरी मिर्च कहते हैं, वो ले लेंगे। इसे धो के अच्छे से पोंछ लें और इसके बाद हम क्या करेंगे, इसमें ऐसे चीरा लगा देंगे। आप चाहिए तो डंठल को निकाल सकते हैं, मैं डंठल को नहीं निकाल रही हूँ। ये देखिए, तो यहाँ पे ना हमें मसाले भरने हैं, जो हमने Besan भुना उसे मसाले के साथ मिक्स करके भरना है। तो आप चाहिए तो इसे ऐसे ही भर दें या फिर कट करके ना इसके अंदर के जो बीज है वो निकाल दें। बीज जो है वो थोड़े तीखे रहते हैं, इसीलिए अगर आपको तीखापन नहीं पसंद है तो बीज को निकाल दें और नहीं तो आप इसे ऐसे ही भर दें। तो यहाँ पे ना मैं क्या करती हूँ कि यहाँ पे बीज निकाल के आपको दिखा देती हूँ कि कोई भी छोटा चम्मच ले ले और उसे ऐसे स्कूप करके ये सारे बीज निकाल दे। और अगर आप बहुत ज़्यादा तीखा खाना पसंद करते हैं तो ये बीज जो है ना वो मसाले में मिक्स कर दे। ये देखिए, तो इसी तरीके से हम सारे हरी मिर्च को ऐसे खाली कर देंगे। तो यहाँ पे हरी मिर्च को हमने काट लिया है। अब हम चलते हैं मसाला बनाने के प्रोसेस में। तो मसाला बनाने के पहले सबसे पहले आप क्या करें कि आधा cup Sev bhujia ले लें, कोई भी मसालेदार Sev bhujia ले लें। इसे हम मसाले में मिक्स करेंगे, इससे आपकी जो स्टफिंग होती है ना वो बहुत ही जानदार बनेगी। तो यहाँ पे ये एकदम डिफरेंट तरीका है, आप इसे एक बार ज़रूर ट्राई करें। तो यहाँ पे ये Sev bhujia को मैंने Grind कर लिया है, ये आप देख सकते हैं। तब हम क्या करेंगे, जो Besan हमने भुना है उसे एक बड़े बर्तन में डाल देंगे और इसके बाद हम इसमें सारे मसाले ऐड करेंगे। तो कच्चा Besan आपको नहीं इस्तेमाल करना है, Besan को भून के इस्तेमाल करें। फिर ये जो भुजिया हमने Grind करके डाला वो डाल देंगे और इसके बाद ये जो सारे मसाले हमारे किचन में होते हैं वो सब डाल दें। आधी छोटी चम्मच हल्दी पाउडर, एक छोटी चम्मच लाल मिर्च पाउडर डाल दें, एक छोटी चम्मच हम इसमें Garam masala पाउडर डाल देंगे, एक छोटी चम्मच जीरा पाउडर और आधी छोटी चम्मच धनिया पाउडर। नमक डाल दें स्वाद के अनुसार। अब हम इसमें डाल देंगे नींबू निचोड़ के। तो यहाँ पे एक बड़ा नींबू निचोड़ के डाल दें। नींबू डालने से क्या होता है ना कि मिर्ची का जो तीखापन है वो बैलेंस होता है। और अगर आपके पास नींबू नहीं है तो आप इसकी जगह आमचूर का पाउडर भी ऐड कर सकते हैं। अब हम इसमें डाल देंगे चीनी। तो यहाँ पे एक छोटी चम्मच चीनी डाल दें। चीनी से टेंशन मत ले, ये बिल्कुल मीठा नहीं होगा, बस इसका जो खट्टापन तीखापन है ना वो बैलेंस होगा, तो बहुत ही बहुत ही अमेजिंग फ्लेवर आता है। तो चीनी आप इसमें ज़रूर डालें। और ये हमारा मसाला जो है वो बन के तैयार है, ये आप देख सकते हैं। तब हम क्या करेंगे कि इस मसाले को मिर्ची में स्टफ़ कर देंगे। तो मिर्ची को हमने ऑलरेडी यहाँ पे पहले से काट के रखा है, बीज निकाल के रखे हैं। तो इसमें ये Besan वाला जो मसाला है वो स्टफ़ कर देंगे। ये देखिए, अच्छे से स्टफिंग करें जितना आपको पसंद है।
जैसे ही आप मिर्ची को ऐसे पकाना शुरू करेंगे ना, मिर्ची थोड़ा सॉफ्ट हो जाएगा और मसाले में मॉइस्चर आ जाएगा, तो ये ड्राई नहीं लगेगा। तो आप बेफिक्र होकर इसमें ये बेसन भरें। ये देखिए इस तरीके से। तो सेम तरीके से हम ये सारी मिर्ची को स्टफ़ कर देंगे। और अब हम चलते हैं इसे पकाने के प्रोसेस में। तो इसे पकाने के लिए हम एक पैन गरम करेंगे और उसमें डाल देंगे दो से तीन चम्मच तेल। बहुत ज़्यादा तेल का इस्तेमाल नहीं करना है। तेल के गर्म होते ही हम इसमें डाल देंगे ये बेसन वाली मिर्ची। जीरा वगैरह तड़के में नहीं डालना है, बस आप तेल में ना चाहिए तो थोड़ा सा हल्दी ऐड कर सकते हैं, उससे इसका कलर अच्छा आएगा। ये देखिए, तो हल्दी मैं लास्ट में ऐड कर रही हूँ क्योंकि तेल में वो जल जाएगा। तो बस हल्दी डाल के इसे हल्के हाथों से मिक्स करें और उसके बाद मिर्ची को ढक के हम चार से पाँच मिनट तक पकाएंगे जब तक कि वो सॉफ्ट नहीं हो जाए। तो यहाँ पे आप पैन को कवर कर दें और गैस का flame लो रखें। बीच बीच में हम इसे ऐसे मिक्स करते रहेंगे, मतलब पलटते रहेंगे ताकि मिर्ची जो है वो हर तरफ से बराबर पके। ये देखिए ऐसे। मिर्ची को पकने में ज़्यादा समय नहीं लगता है, बस जैसे ये तेल में जाता है ना ये तुरंत ही सॉफ्ट होने लगता है। और बहुत ज़्यादा ओवर कुक नहीं करना है, नहीं तो ये ऐसे सॉफ्ट दिखेगा, फिर दिखने में अच्छा नहीं लगेगा। मतलब थोड़ा सा क्रंच जो है वो उसका रहना चाहिए। तो यहाँ पे हमने हरी मिर्च को चारों तरफ से ऑलमोस्ट पका लिया है, बस आधे मिनट और पकाएंगे, उसके बाद ये एकदम परफेक्ट हो जाएगा। और ये देखिए, ये हमारी बेसन वाली हरी मिर्च बन के तैयार है। ये देखिए इतना ही पकाना है, है ना, बहुत ही टेम्पटिंग लग रहा है। और इस मिर्ची की खास बात ये है कि आप इसे तीन से चार दिन तक आराम से खा सकते हैं, ये ख़राब नहीं होता। आप इसे ट्रैवल में भी ले जा सकते हैं। तो ये हमारी बेसन वाली हरी मिर्च जो है वो बन के तैयार है, जो कि बहुत ही अमेजिंग है, बहुत ही टेस्टी है। तो आप इस बेसन वाली हरी मिर्च की रेसिपी को एक बार ज़रूर ट्राई करें, ये आपको बहुत पसंद आएगा। और ये आप देख सकते हैं ना कि मतलब मैं तो इसे एज ए स्टार्टर भी खा लूँ, ये इतना अच्छा लगता है। तो उम्मीद करती हूँ कि आज की सुपर टेस्टी रेसिपी आपको पसंद आई होगी। अगर आज की ये भरवा हरी मिर्च की रेसिपी आपको पसंद आई हो तो आप इस वीडियो को अपने फ्रेंड्स फैमिली के साथ शेयर करना बिल्कुल ना भूलें और मेरी इस रेसिपी को एक बार ज़रूर ट्राई करें, ये आपकी फैमिली को बहुत पसंद आएगा।